नमस्कार, स्वागत है आप सभी दोस्तों का। मैं हूं Mukesh Jani. चार मुट्ठी चावल, धन से जुड़ी सभी समस्या का अंत। हाँ दोस्तों, चार मुट्ठी चावल, धन से जुड़ी सभी समस्या का अंत। ये है आज का विषय, ये है आज का सब्जेक्ट। हर दिन की तरह आज भी अपने जीवन से जुड़ी समस्या और समस्या का उपाय लेकर आपके सामने उपस्थित हो गया हूँ। पहले तो दोस्तों, आज जो भाई बहन का जन्मदिन है, सभी भाई बहनों को जन्मदिन की शुभकामना, शुभेच्छा। खुश रहे, प्रसन्न रहे, ईश्वर की कृपा दृष्टि आप सभी के ऊपर बनी रहे। दोस्तों, वैसे तो मैं एक समस्या के लिए दो तीन वीडियोस, दो तीन उपाय आपको देता हूं, मगर आपके लिए जो उपाय सरल है, जो उपाय आप कर सकते हैं, जो उपाय आप ठीक से समझे हैं, वही उपाय आपको करना है। सभी उपाय करने की आपको ज़रूरत नहीं है। दोस्तों, वैसे तो मेरे उपाय में मैं आपको एक रुपये का भी खर्च नहीं करवाता हूँ। बस पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ आप उपाय करते जाइए। दोस्तों, आपको भी रिजल्ट मिलेगा, वो भी पॉजिटिव, जैसा आपने सोचा है वैसा। दोस्तों, अगर आपसे भी धन से जुड़ी कोई समस्या है, आपको धन से जुड़ी समस्या है, तो आज मैं जो उपाय बताता हूँ ना, वो उपाय आप लगातार करते जाइए। ये उपाय करेंगे आप शुक्ल पक्ष के शनिवार के दिन। उपाय चालू करेंगे शुक्ल पक्ष के शनिवार के दिन। बाद में हर शनिवार आपको ये उपाय लगातार रखना है। कम से कम चालीस शनिवार तक तो आप ये उपाय अवश्य करेंगे। हाँ दोस्तों, उपाय बताने से पहले, वीडियो चालू करने से पहले आपसे मेरा एक नम्र निवेदन है कि आप वीडियो को आधा नहीं छोड़ेंगे, वीडियो के अंत तक मेरे साथ बने रहेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो के लिए एक लाइक अवश्य करें। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले, पास में लगी बेल दबाए।
और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। हाँ दोस्तों, उपाय आप चालू करेंगे शुक्ल पक्ष के शनिवार के दिन से। उपाय आपको करना है पीपल के वृक्ष के नीचे। उपाय में आपको ज़रूरत पड़ेगी चार मुट्ठी चावल और चार मुट्ठी शक्कर, थोड़ी हल्दी, एक मिट्टी का छोटा कलश, मिट्टी का छोटा बर्तन या तो कलश। आप वैसा पीपल का वृक्ष ढूंढिए कि जहाँ शिव मंदिर हो, शिव मंदिर के पास में पीपल का वृक्ष हो, वैसे पीपल के वृक्ष की आप पूजा करेंगे। दोस्तों, पीपल के वृक्ष के पास सब लेके जाइए आप। शक्कर का पाउडर बना लीजिए, चावल को हल्दी से पीला कर दीजिए, चावल के ऊपर हल्दी लगा दीजिए, चावल पीले हो जाएंगे। अब पीपल के वृक्ष में आप चारों तरफ, जड़ से थोड़ा ऊपर, चारों तरफ कुमकुम से तिलक करेंगे। उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम, पीपल की जड़ से थोड़ा ऊपर आप तिलक करेंगे। भगवान लक्ष्मी नारायण को आपकी जो भी धन की समस्या है वो दूर करने के लिए भगवान लक्ष्मी नारायण को आप प्रार्थना करेंगे। बाद में मिट्टी के बर्तन में थोड़ा दूध ले जाना है, शक्कर वाला मीठा दूध, पीपल की जड़ पे अर्पित करें आप दूध। अब जो शक्कर का पाउडर और चावल है ना, वो उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम पीपल के जड़ के पास आपको ये चावल रख देना है। एक एक मुट्ठी, एक मुट्ठी चावल आप उत्तर दिशा में रखेंगे, एक मुट्ठी चावल आप दक्षिण दिशा में रखेंगे, एक मुट्ठी पूर्व में और एक मुट्ठी पश्चिम में, चारों दिशा में चावल रख देना है। दोस्तों, ये उपाय आप लगातार करते जाइए, कम से कम 40 शनिवार तक तो ये आप उपाय करेंगे। धन धन से जुड़ी जितनी भी समस्या है ना दोस्तों, वो सभी समस्या कम समाप्त हो जाएगी, कम नहीं समाप्त हो जाएगी। लक्ष्मी का कायमी वास आपके घर में बना रहेगा।
जितनी भी धन धन की समस्या है ना, सभी समाप्त हो जाएगी। पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ आप ये उपाय करते जाइए। बस दोस्तों, आज इतना ही। वीडियो के अंत तक आप सभी मेरे साथ बने रहे। आप सभी दोस्तों का शुक्रिया, धन्यवाद। वंदे मातरम।